आईपेल में चन्ने सुपक्तिंग को खिताब जिताने में एहम भूमी का निभाने वाले रितुराज गायकोड की अब शादी के बंदन में बन गए हैं। लेकिन आज हम बात करेंगे उनकी पत्मी उतकरशा पवार के बारे में। कि आखरी कौन है उतकरशा जिसने उत्युराज से शादी की है। आपको बता दे कि उतकरशा माराटी परिवार की सद्ध से हैं। उतकरशा अमरपवार का जनम 13 ओक्टूबर 1998 को महराश्टे के पूर्णे में हुआ था। उन्होंने 11 साल की उमर में क्रिकेट खेलना शुरू किया था। बाद में उन्हें माराश्टे महिला टीम में शामिल होने के बाद चेन मिला। वे फुटबॉल और बैंडमिंटन खेलती थी और खेलों में हमेशा सक्रिय रही हैं। उन्हें डांस करना भी बहुत अच्छा लगता है। वे कथक डांस भी सिखाती है। उन्हें अपना आखरी मैच नवमब 2021 में Senior Women's World Trophy में पंजाब की खेला था। वे साल 2019 में Under 23 T20 Challenge Trophy की भी इंडिया सी के लिए भी खेल चुकी है। रितुराज गायकोर्ड और उतकरशा दोनों एक दूसरे को कई सालों से जानते हैं। यहां तक की चन्नई और गुजरात के बीच खेले गए फाइनल मुकाबले में। वे रितुराज के साथ मैच जीतने के बाद जशन मनाती भी नज़र आई। फिलहाल वे पूने के स्थित इंस्टूट ओफ नुटुशिंस एंड फिटनस साइंस में पढ़ रही हैं। साथ ही आपको बता देते हैं कि उनका नाम महिला प्रेमन लीग की निलामे की सूची में भी दिया गया था। लेकिन वहां वो खरीदी नहीं गई। यहां अब उतकरशा पवार ने चन्ने सुपक किंग के बलेबाज दुराजगाय कोट की से शनिवार को शादी कर ली। रुतुराज के साथ उतकरशा की शादी की तस्वीरे शोशल मीडिया पर शेर की गई। जो शोशल मीडिया पर खुब वाइरल हो रही हैं। यहां तक की फैंस को दोनों की शादी की भधाई भी दे रहे हैं। फिलहाल इस वीडियो में आज इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेर और सस्क्राइब जरूर करें।